नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। आज हम बात करने वाले हैं ntpc यानी कि आरआरबी के द्वारा अभी ntpc अंडर ग्रेजुएट का नोटिफिकेशन निकाला गया है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आरआरबी इंटर लेवल नोटिफिकेशन 2024 का ये नोटिफिकेशन निकाला गया है। और जैसे कि आपने थंबनेल देख ही लिया होगा, थंबनेल के ऊपर लिखा गया है कि जिस भी बच्चे की प्लस टू क्लास में यानी कि ट्वेल्थ क्लास में जिसके भी 50% मार्क्स से कम है, जिस भी बच्चे के 50% मार्क्स से कम है ट्वेल्थ क्लास के अंदर, वो बच्चा इस फॉर्म को नहीं भर पाएगा। ये बिल्कुल सच्चाई है। मैं आपको नोटिफिकेशन के थ्रू दिखाने वाला हूँ। कुछ बच्चों का मेरे पास मैसेज आया था कि भाई क्या वो फॉर्म नहीं भर सकते, तो फिर कैसे आगे जो है उनका सपना जो है वो रेलवे में आरआरबी के अंदर वो टूट चुका है। तो मैं आपको ये बताने वाला हूँ, अगर आप इसके अंदर एक कंडीशन और दी गई है, शायद आपने उस नोटिफिकेशन को ठीक से नहीं पढ़ा, अगर उस कंडीशन को आप पूरा करते हैं तो चाहे आपके प्लस टू क्लास में 50% से कम हो तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे। तो इसी बात पर जो है ये वीडियो मैंने बनाई है। और इस बात को अगर आप जानना चाहते हैं या फिर अगर आपके प्लस टू क्लास में 50% मार्क्स से कम है तो ये वीडियो डेफिनेटली आपके लिए रहने वाली है। अभी जो है आरआरबी का जो इंटर लेवल का नोटिफिकेशन है वो रिलीज़ किया गया है और इसके ऑनलाइन फॉर्म चले हुए हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करने के बाद ये बेसिक सी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, ये हम बाद में भी देख लेंगे, कोई बात नहीं। जो मेन फोकस इस वीडियो का रहने वाला है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से, जिससे बच्चे काफ़ी परेशान हैं, उसी पे फोकस करेंगे। ये बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो बाद में जो लास्ट में लास्ट में जो है उसका ओवरव्यू ले लेंगे, लास्ट में इन बातों का जो ओवरव्यू ले लेंगे। फिर भी एक बार मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे देख लीजिएगा इसकी जो एग्जाम डेट, माफ़ कीजिएगा, ये 20 सितंबर को ये नोटिफिकेशन आया था और इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है 21 सितंबर से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो गए थे और लास्ट डेट यहाँ पे 20 अक्टूबर रखी गई है। बस ये तीन डेट्स ही बताऊंगा, इसलिए बता रहा हूँ ये भी क्योंकि अभी पूरा जो अक्टूबर है वो बचा हुआ है और जो सितंबर के भी हैं 5-6 दिन बचे हुए हैं, तो काफ़ी दिन आपके पास बचे हुए हैं, घबराने की कोई बात नहीं है। तो इसके अंदर जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। आराम से इसको बैठ के पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को जो है बच्चों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी बच्चों को इस अवेयरनेस का पता चल सके और जो टेंशन उनके दिमाग में बनी हुई है कि प्लस टू क्लास का बच्चा जो है वो मिनिमम 50% से कम वाला नहीं भर सकता, वो दूर हो सके। तो चल चलिए हम जल्दी से जो है इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशन पर चलते हैं। तो ये यहाँ पे एलिजिबिलिटी एलिजिबिलिटी कंडीशन आ गई है, तो ये मैं जूम करके आपको दिखाऊंगा यहाँ पे। Don't worry, एक एक चीज़ आपको मैं बताने वाला हूँ।
सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए कमर्शियल कम टिकट क्लर्क की हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, कमर्शियल कम टिकट क्लर्क की बात करने वाले हैं। इस पोस्ट के लिए जो है क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, तो आइए देख लेते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्या कुछ ऐसा कहा गया है जिससे बच्चे घबराए हुए हैं। तो चलिए आइए देख लेते हैं। तो इसके अंदर देखिए, सबसे पहले आराम से समझिए यहाँ पे क्या कहा गया है, प्लस टू, प्लस टू और its equivalent with not less than fifty प्रतिशत मार्क्स इन एग्रीगेट। तो ये लाइन, इसका मतलब बिल्कुल सही बात है, यही लिखा गया है प्लस टू क्लास में आपके 50% अंक से कम नहीं होने चाहिए, अदरवाइज जो है आप फॉर्म नहीं भर सकते। ये बिल्कुल इस लाइन का बिल्कुल ये सही मतलब बताया गया है। लेकिन आप आगे भी पढ़िए, आगे क्या कहा गया है, तो आगे ये कहा गया है 50% mark is not be insisted upon in case of S C S T, person with benchmark disable या फिर एक्स सर्विसमैन या फिर candidate who possess qualification higher plus two stage. तो ये मेन चीज यहाँ पे फंसाई गई है लास्ट लाइन में, लास्ट शब्दों में इन्होंने मेन चीज लिख रखी है जिसपे सभी बच्चों का जो है, काफी बच्चों का यहाँ पे ध्यान नहीं ना नहीं जाता। बच्चा सिर्फ इतना ही पढ़ता है पहली लाइन में प्लस टू स्टेज और its equivalent with not less than fifty प्रतिशत मार्क्स। तो पहली लाइन का बिल्कुल यही मतलब है कि अगर आपके प्लस टू क्लास में 50% मार्क्स से कम है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। दूसरी लाइन में कहा गया है 50% marks is not be insisted upon in case of S T. तो ये 50% वाली जो कंडीशन है ये किन के ऊपर लागू नहीं होती, एक तो एस सी एस टी वाले बच्चों के ऊपर लागू नहीं, लागू नहीं होती। मतलब एस सी एस टी वाला जो बच्चा होगा अगर उसके प्लस टू क्लास में 50% से कम भी है तो वो अप्लाई कर सकता है। उसके बाद सेकंड में कहा गया पर्सन विद बेंचमार्क डिजेबल, जो डिजेबल पर्सन होते हैं उनके लिए भी ये कंडीशन लागू नहीं होती कि अगर उनके 50% मार्क्स से कम है प्लस टू क्लास में तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। ये एक्स सर्विसमैन जो बच्चे, एक्स सर्विसमैन जो होते हैं उनके ऊपर भी अप्लाई नहीं होती। एक्स सर्विसमैन है कोई, उसके प्लस टू क्लास में 50% मार्क्स से कम है वो भी अप्लाई कर सकता है। साथ में और यहाँ पे और लिखा गया है एंड, एंड का मतलब होता है और, ये शब्दों के साथ खेल रहा है, शब्द थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना, और मतलब होता है, तो ये कंडीशन भी जरूरी है। Candidate who possess qualification higher than plus two, तो ये लाइन मेन फंसाई गई है यहाँ पे, इसके अंदर यहाँ कहा गया है कोई बच्चा जिसके पास हायर डिग्री है, हायर क्वालिफिकेशन है, तो वो बच्चा भी अप्लाई कर सकता है, मैटर नहीं करता कि अगर उसके प्लस टू क्लास में 50% मार्क्स रहे हो। तो मैं ये बात जो है आपको लिख के बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल कोई बच्चा है, ये एक स्टूडेंट है जिसके ट्वेल्थ क्लास में 50% मार्क्स है, ठीक है, ये बच्चा नहीं भर सकता फॉर्म, बिल्कुल नहीं भर सकता। लेकिन यही बच्चा जिसने ग्रेजुएशन पास की हुई है, ग्रेजुएशन पास की हुई है कितने भी प्रतिशत से, पैंतीस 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 प्रतिशत, चालीस प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत, किसी भी प्रतिशत से जो है उस बच्चे ने ग्रेजुएशन की डिग्री पास की हुई है तो वो बच्चा जो है फॉर्म अप्लाई कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। I hope आपको समझ आ गई होगी। बिल्कुल आसान लैंग्वेज में मैंने बताया है, एक बार फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ। कोई ऐसा बच्चा जो बच्चा प्लस टू में पचास प्रतिशत मार्क्स से कम है वो बच्चा अप्लाई नहीं कर सकता, चाहे वो ओबीसी का हो, ईडब्ल्यूएस का हो, जर्नल का हो, ठीक है। उसके बाद आगे क्या कहा गया है, वो बच्चा, ये जो कंडीशन है फिफ्टी प्रतिशत मार्क्स की जो कंडीशन है, ये किन पे अप्लाई नहीं होती? एक तो एस सी एस टी वालों बच्चों पर अप्लाई नहीं होती, दूसरा पर्सन विद बेंचमार्क डिजेबल वाले पर्सनों पर अप्लाई नहीं होती, एक्स सर्विसमैन पर भी अप्लाई नहीं होती, और candidate who possess qualification higher than plus two, तो उन बच्चों के ऊपर भी अप्लाई नहीं होती है कंडीशन कि कोई बच्चा ऐसा है जिसने ग्रेजुएशन कर रखी है या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है, तो मतलब मैटर नहीं करता कि उसके प्लस टू क्लास में फिफ्टी प्रतिशत मार्क्स से कम है। अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसने प्लस टू क्लास में पचास प्रतिशत मार्क्स से अंक कम लिए हैं, लेकिन वो भी अप्लाई कर सकता है। किस कंडीशन में अप्लाई कर सकता है? बट शर्तें उसने जो है ग्रेजुएशन पास की हो या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन पास की हो, तब वो जो है अप्लाई कर सकता है। I hope आपको जो है डाउट जो है वो क्लियर हो गया होगा। फिर भी मैं जो है हर स्टे हर हर जो पोस्ट है उसके लिए सेम कंडीशन रखी गई है। यहाँ पे देख लेना, अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट, इसके लिए टाइपिंग जो है वो मांगी जाएगी, तो जिसको टाइपिंग आती है वो ध्यान से भरना अपनी जो है पोस्ट प्रेफरेंस। और ये जो टाइपिस्ट जिस जिस पोस्ट के लिए लिखा हुआ है ना, उन सभी पोस्ट के लिए यहाँ पे टाइपिंग आपसे करवाई जाएगी। पोस्ट नंबर सीरियल नंबर दो और सीरियल नंबर तीन, सीरियल नंबर चार जो पोस्ट है, इन सभी पोस्ट के लिए सेम क्वालिफिकेशन रखी गई है, इसीलिए मैंने यहाँ पे चारों आपको एक साथ बताई है। टाइपिंग किसके लिए रखी जाएगी? सीरियल नंबर दो और सीरियल नंबर तीन। और ये जो चारों पोस्ट है इनके लिए क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है, तो इनके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो सेम रखी गई है। एक बार फिर से मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, यहाँ पे सेकंड की मैं बता देता हूँ, सीरियल नंबर सेकंड की सेम रखी गई है, प्लस टू और its equivalent with not less than fifty प्रतिशत मार्क्स। मतलब अगर प्लस टू क्लास में आपके पचास प्रतिशत अंक से कम है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, लेकिन फिफ्टी प्रतिशत mark is not insisted upon in case of S C S T person with benchmark disability, ex serviceman and candidate who have possess qualification higher than plus two stages, plus two stages. तो ये बताया गया है ये कंडीशन उन बच्चों पे लागू नहीं होती, पचास प्रतिशत अंक, पचास प्रतिशत से कम अंक वाली ये कंडीशन उन बच्चों पे लागू नहीं होती। किन बच्चों पे लागू नहीं होती? एक तो एस सी एस टी वाले बच्चों पर लागू नहीं होती, एक उन पे लागू नहीं होती जो person with benchmark disable person होते हैं, एक एक्स सर्विसमैन बच्चों पर जो है ये लागू नहीं होती कंडीशन। और जो लास्ट कंडीशन है ये किस पे लागू नहीं होती, हायर जिसके पास क्वालिफिकेशन है, यानी कि जिसने ग्रेजुएशन की डिग्री कर रखी है या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री कर, कर रखी है, उनके ऊपर भी ये कंडीशन लागू नहीं होती। मतलब सीधा सीधा ये बात कहा गया है, जिस बच्चे ने सिर्फ plus two plus, plus two class pass कर रखी है, उसके बाद आगे की पढ़ाई नहीं की, या फिर जिस बच्चे ने प्लस टू क्लास पास की है वो बच्चा अभी फर्स्ट ईयर के अंदर जो है अपीयर हुआ है, फर्स्ट ईयर के एग्जाम देगा, मतलब फर्स्ट ईयर में है या फिर सेकंड ईयर में है, वो बच्चा इसके अंदर अप्लाई नहीं कर सकता। ये मोटा मोटा शब्द इसके अंदर जो बेसिक है वो इसके अंदर बताया गया है। टाइपिंग के लिए बताया गया है, साथ में आपको टाइपिंग प्रोफिशिएंसी इन इंग्लिश या फिर हिंदी कंप्यूटर is essential, तो जो टाइपिंग की नॉलेज है वो आपको यहाँ पे आनी चाहिए, क्योंकि जो है ये आपसे करवा के देखी जाएगी। तो ये इसका मतलब है। ऐसा ही सीरियल नंबर थर्ड पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन रखी गई है और ऐसी ही क्वालिफिकेशन जो है सीरियल नंबर फोर्थ के लिए रखी गई है। तो I hope जो आपको डाउट था वो मैंने क्लियर कर दिया होगा। फिर भी एक बार और मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का जो है रेलवे में लगने का सपना होता है और ये सपना बिल्कुल जो है टूटना नहीं चाहिए किसी भी बच्चे का। तो मैं यहाँ पे लिख के बता देता हूँ आपका, तो यहाँ पे देख लेना, प्लस टू क्लास में कोई बच्चा है, ठीक है, मिनिमम पचास प्रतिशत से कम उसके मार्क्स हैं लेस, तो वो बच्चा अप्लाई नहीं कर सकता। ये बात आप याद रखना, जनरल कैंडिडेट का बच्चा हो, ओबीसी का हो, ईडब्ल्यूएस का हो, ये कंडीशन इन पे लागू होती है। इसके बाद जो कौन कौन बच्चा फॉर्म भर सकता है, ये कंडीशन किस पे लागू नहीं होती, एक तो एससी एसटी पे ये लागू नहीं होती, दूसरा एक्स सर्विसमैन पे ये लागू नहीं होती, उसके बाद P W, P W B D पर भी ये अप्लाई नहीं होती, साथ में हायर एजुकेशन, तो इन इन बच्चों पर ये जो कंडीशन है ये लागू नहीं होती। अगर आपके पास हायर डिग्री है, यानी कि आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है या आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है, तो आप बिल्कुल फॉर्म भर सकते हैं, चाहे आपके प्लस टू क्लास में पचास प्रतिशत अंक से कम हो, बिल्कुल आप जो है वो फॉर्म भर सकते हैं। तो I hope आपको डाउट क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, डेफिनेटली जो है आपकी हेल्प की जाएगी। अब एक बार जो है हम इसका ओवरव्यू ले लेते हैं, इसकी एग्जाम डेट, माफ़ कीजिएगा नोटिफिकेशन डेट और जो है सिलेबस वगैरह, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं, नोटिफिकेशन डेट हो गई, एग्जाम सिलेबस हो गया, एग्जाम पैटर्न हो गया, स्टेज वन का सिलेबस हो गया, स्टेज टू का, ये आपके माइंड में कब तक रहनी चाहिए, जब तक आपका फेस वन का एग्जाम कंडक्ट नहीं हो जाता।
तब तक ये आपके दिमाग में डेली आनी चाहिए। इसके अलावा कोई भी आपके माइंड में जो बात है वो नहीं आनी चाहिए अगर आप जो है सिलेक्शन लेना चाहते हैं, क्योंकि वैकेंसी बहुत कम है और कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई है, इसीलिए कोई भी चीज़ जो है आपके दिमाग में नहीं आनी चाहिए। तो ये डेट्स मैं बता चुका हूँ, इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो रखे हैं, इक्कीस सितंबर से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो रखे हैं। जितना जल्दी हो सके आप अपना जो फॉर्म है, मेरा ये मानना है एक अक्टूबर तक अपना फॉर्म जो है अच्छे से आराम से बैठ के, आराम से नोटिफिकेशन को पढ़ के, आराम से बैठ के इसको फुलफिल कर लीजिएगा। उसके बाद जो है इसकी तैयारी में लग जाइएगा। तैयारी भी लास्ट में मैं बताऊंगा। चार प्रकार की इसने पोस्ट रिलीज की है, commercial cum ticket clerk, accounts clerk cum typist, trains clerk और जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट। इन दोनों पोस्ट के लिए जो है आपको टाइपिंग आनी चाहिए। तो ये भी याद रखना कि इन पोस्टों के लिए टाइपिंग चाहिए, तो इन पोस्टों के लिए आपकी टाइपिंग आनी चाहिए। साथ में डिटेल वैकेंसीज एट ग्लांस में यहाँ पे बताया गया है, तो यहाँ पे देख भी सकते हैं आप किस पोस्ट के लिए कितनी सैलरी, यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड, एज लिमिट आपकी अठारह से तैंतीस रखी गई है और दो हज़ार बाईस इसके अंदर वैकेंसी रखी गई है। नंबर ऑफ वैकेंसी बताई गई है। ग्रैंड टोटल यहाँ पे देख लेना चौंतीस सौ पैंतालीस पदों पर जो है ये भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला गया है। उसके बाद हम आगे चले तो आगे क्या कहा गया है, ये मेडिकल स्टैंडर्ड है, ये आपने पढ़ भी लिया होगा, फिर भी एक बार पढ़ लेना। एज लिमिट की बात करें तो हम देख चुके हैं एक एक दो हज़ार पच्चीस से आपकी एज की काउंट की जाएगी। एज लिमिट जो है अठारह से तैंतीस यहाँ पे देख लेना रखी गई है। अपर एज लिमिट यहाँ पे जनरल और ईडब्ल्यूएस की जो अपर एज लिमिट है वो दो एक उन्नीस सौ बानवे होनी चाहिए, ओबीसी की दो एक उन्नीस सौ नवासी होनी चाहिए, एससी एसटी की दो एक उन्नीस सौ सतासी होनी चाहिए और लोअर एज लिमिट की बात करें तो सभी की एज जो है एक एक दो हज़ार सात से कम नहीं होनी चाहिए। उसके बाद हम बात करें तो इसके रिजर्वेशन वैसे ही मिलता रहेगा जैसे मिलता है, ओबीसी को तीन साल, एससी एसटी को पाँच साल का रिजर्वेशन। और ये फीस की बात दे पता ही है आपको, जर्नल ओबी ओ, जर्नल और बाकी सब बच्चों से पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे और जो पीडब्ल्यूडी फीमेल ट्रांसजेंडर जो ये बच्चे हैं इनसे एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट से ढाई सौ रुपये लिए जाएंगे। चार सौ रुपये जो है आपको स्टेज वन के बाद रिफंड कर दिए जाएंगे और ये भी जो है आपको रिफंड कर दिए जाएंगे स्टेज वन के बाद में। ठीक है, I hope आपको पता चल गया होगा। तो ये सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं, सिलेबस एक बार देख लीजिएगा। I hope आप स्मार्ट हैं काफ़ी बच्चे। स्टेज वन में आपसे नब्बे मिनट का आपको समय दिया जाएगा, चालीस क्वेश्चन जीके जीएस के पूछे जाएंगे, तीस क्वेश्चन मैथ से पूछे जाएंगे, रीजनिंग से तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल जो है हंड्रेड क्वेश्चन का जो है आपका क्वेश्चन पेपर आने वाला है। और यहाँ पे वन ट्वेंटी मिनट्स किनको दिए जाएंगे, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को वन ट्वेंटी मिनट्स दिए जाएंगे। There will be negative marking इसके अंदर रहने वाली है, तो नेगेटिव मार्किंग काफ़ी हाई है, कितनी रहने वाली है, वन थर्ड इसके अंदर जो है नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। तो अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें, लगातार तैयारी करते रहें, क्योंकि एग्जाम जो है वो आपको अच्छे लेवल का देखने को मिलेगा। कंपटीशन तो पूछो मत, इतना देखने को मिलेगा जिससे आपको बस आप प्रिपेयर कर लीजिएगा अपने आप। उसके बाद स्टेज टू की बात करें तो यहाँ पे देख लीजिएगा, स्टेज टू में नब्बे मिनट आपको समय दिया जाएगा, पचास क्वेश्चन जीके जीएस के पूछे जाएंगे, पैंतीस क्वेश्चन मैथ के, पैंतीस क्वेश्चन रीजनिंग के, टोटल एक सौ बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सिर्फ नब्बे मिनट जो है आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। तो अपनी तैयारी में जी जान लगा दीजिएगा। एक से डेढ़ साल आप कुछ भी मत देखिएगा। अगर आपको सरकारी नौकरी लगना है तो आप इन डेढ़ साल में अपनी ज़िंदगी भर की मेहनत यहाँ पे लगा दीजिएगा। उसके बाद जो है आराम ही आराम है। अदरवाइज आगे आगे साइड आगे पीछे देखेंगे, आइड साइड देखेंगे तो जो आपका सपना है वो पूरा नहीं हो पाएगा। ये मैंने सारी इंपॉर्टेंट जानकारी आपको बता दी है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मेन थी, ये मैं आपको यहाँ पर बता चुका हूँ। ये चीज़ भी आप देख लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो स्टेज वन का एग्ज़ाम होगा सभी का, serial number one, serial number two, serial number three, यानी कि commercial cum ticket clerk, accounts clerk cum typist, junior clerk cum typist या ट्रेन क्लर्क, इन सभी का जो स्टेज वन होगा वो सभी का सेम रहने वाला है। यहाँ पे लिखा गया है कॉमन फॉर ऑल पोस्ट। और सीबीटी जो होगा सेकंड स्टेज होगा वो आपका कॉमन फॉर ऑल पोस्ट। तो ये देख लेना, यहाँ पे जो है टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद मैं जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये धीरे धीरे से आपको बिल्कुल आराम से आपको बता चुका हूँ। I hope आपका कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिल मिल सके और मैं आपको ऐसी ही वीडियो प्रोवाइड करवाता रहूँ। साथ में जो है इसकी जीके जीएस का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर थे, ये जीके जीएस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो 2019 वाला था, उसमें लगभग 133 शिफ्ट करवाए गए थे टोटल 133 शिफ्टों में पेपर करवाया गया था। और जीके जीएस के जो क्वेश्चन है वो 5500 प्लस से 6000 क्वेश्चन उसके अंदर रखे गए थे। तो इसकी सीरीज हम जो है बहुत जल्द हमारे चैनल पर स्टार्ट करने वाले हैं। तो पीवाईक्यू सीरीज आपको देखना बहुत जरूरी है क्योंकि आरआरबी जो है रेलवे है, पीवाईक्यू क्वेश्चन डेफिनेटली बहुत बार पूछता है। यहाँ से आपको जीके जीएस पढ़नी बहुत जरूरी है। इनको इग्नोर करने की आप ज़रूरत मत करना क्योंकि जो है इनके इग्नोर के बिना जो है सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। और स्टैटिक जीके भी हम साइड बाय साइड धीरे धीरे एक एक टॉपिक्स वाइज जो है वो देते रहेंगे। तो सारी जानकारी, सारी प्रोवाइड, सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी चैनल पर मिलने वाली है नॉन स्टॉप प्लेटफॉर्म पर, जिसका नाम है S four F S four P S C, यानी कि study for public service commission. कोई भी आपका डाउट है, क्वेरी है, सजेशन है, do in the comment section, आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाएगा। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना और हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है। सारे इंपॉर्टेंट पीडीएफ पीवाईक्यू टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड करवाए जाते हैं। इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।